Hey everyone, this is Shani Dinani and I welcome you all to Magnet Brains Hindi. तो आज का जो हमारा वीडियो होने वाला है it would be based on एक कंप्लीट चैप्टर रिवीजन। बट इसके पहले कि हम आज के चैप्टर की बात करें उससे पहले हम बात कर लेते हैं दो से तीन इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में। सबसे पहली बात कि magnet brains पे आपको हर एक वीडियो, हर एक टॉपिक पे जो भी एक प्रेपरेशन होती है आपकी, वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होती है। यानी ऐसा बिल्कुल नहीं होगा कि आप कुछ टॉपिक्स का प्रिपरेशन करेंगे उसके बाद आगे के जो भी सब्जेक्ट्स हैं, आगे के जो टॉपिक है उसको पढ़ने के लिए आपको कोई पेमेंट करनी होगी, बिल्कुल भी नहीं। सब कुछ है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। साथ ही साथ जो कंटेंट है वो होता है ऐसा जिससे आपको फिर कोई भी डाउट नहीं आता है। साथ ही साथ आपकी जो प्रिपरेशन है उसके लिए हम अपना हंड्रेड परसेंट देते हैं। एंड I know कि आप लोग भी अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हो सारे वीडियोस को देखकर, ताकि आपके डाउट्स क्लियर हो जाएं और इस तरीके से आप जो है वो अपने एग्जाम्स में बेस्ट मार्क्स स्कोर कर सकें। सो, जब हम सब अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं सो डेफिनेटली कोई भी हमें नहीं रोक सकता है कि आपके अच्छे मार्क्स आ सकें, और इसीलिए हम होंगे कामयाब जो है वो बहुत ही सही लाइन है। सो, इस तरीके से इस एनर्जी और इस मोटिवेशन के साथ हम बिगिन करते हैं आज के टॉपिक को। साथ ही साथ अगर आप इस तरीके से कोई भी सब्जेक्ट या कोई भी टॉपिक की प्रिपरेशन करना चाहते हो तो कैसे आप वेबसाइट विजिट कर कर बहुत ही आसानी से हर एक वीडियो तक पहुंच सकते हैं उसका भी हम डिस्कशन करेंगे, बट कब, इस वीडियो के अंत में। तो फटाफट से स्टार्ट करते हैं कि आज का जो चैप्टर है वो क्या होने वाला है। तो देखिए आपकी बुक में एक बहुत ही बड़ा सा चैप्टर है जिसका नाम है ग्लिम्पसेस ऑफ इंडिया। ग्लिम्स का मतलब क्या होता है? झलके, ठीक है। और किसकी झलके दिखाई जा रही है यहाँ पर? भारत देश की। तो भारत की एक छोटी सी झलक जो है, यानी भारत कितना खूबसूरत है, इंडिया कितना ब्यूटीफुल कंट्री है, उसी पे बेस्ड आपको कुछ ऐसे खूबसूरत जगहों के बारे में या कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में बताया गया है इस चैप्टर में। तो ये पूरा चैप्टर जो है वो तीन भागों में डिवाइडेड है। पहला जो भाग है वो है a baker from goa, जिस चैप्टर में गोवा का एक एग्जाम्पल लेकर वहां पर जो ब्रेड बनती है उसके बारे में बात की गई है, कैसे ब्रेड जो है वो इतनी इम्पॉर्टेंट थी, क्यों थी और कैसे ब्रेड जो है वो बहुत ज़्यादा पसंद की जाती थी गोवा में। साथ ही साथ आज भी ब्रेड और ब्रेड को बनाने वाले यानी बेकर्स जो हैं उनकी बहुत वैल्यू है। तो यही चीज़ हम पढ़ेंगे, जैसे आपको भारत की एक छोटी सी झलक यानी कि ब्रेड और गोवा के बारे में पता चलेगा। इसी तरीके से आपका जो दूसरा भाग है वो है एक बहुत ही खूबसूरत जगह के बारे में जो कि है कुर्ग। और थर्ड पार्ट जो है वो हम सबके जो सबसे एक होता है ना फेवरेट पेय पदार्थ, जो एक सबसे फेवरेट ड्रिंक है हम इंडियंस की या कह लीजिए बहुत सी कंट्रीज की, जो कि है टी यानी चाय, उसके बारे में है थर्ड भाग जो कि है अ टी फ्रॉम आसाम। तो इन तीनों भागों को हम तीन अलग अलग वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आज का जो वीडियो होगा वो होगा पहले भाग पर जो कि है a baker from a Goa.
तो आज हम पढ़ेंगे क्या, कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, यानी कि पूरा का पूरा जो a baker from goa है इसको हम एक you know कहते हैं ना वन शॉट में, यानी एक बार में पूरा रिवाइज करेंगे, ताकि क्या क्या इंपॉर्टेंट बातें हैं वो सब आपको फटाफट से रिवाइज हो जाए। तो चलिए बिगिन करते हैं इस चैप्टर के बारे में। So the story is pen portrait about the traditional Goan baker. तो ये जो कहानी है, स्टोरी है, वो क्या है, एक पेन पोर्ट्रेट है। अभी पेन पोर्ट्रेट का मतलब क्या होता है, जब पूरी कहानी को कलम के द्वारा, पेन के द्वारा लिखा लिखा जाए, यानी कि जो भी लिखा जाएगा उसका एक इमेज, एक फोटोग्राफ वो आपके मन में बन जाएगा, है ना। तो पेन पोर्ट्रेट, क्लियर। पोर्ट्रेट क्या होता है, एक बहुत ही खूबसूरत तस्वीर, एक इमेज। तो ये क्योंकि लिखे हुए शब्द हैं और शब्दों को पढ़कर आपके बिल्कुल दिमाग में एक छवि पैदा होगी, एक अलग ही इमेज बनेगी, इसीलिए उसे कहा गया है पेन पोर्ट्रेट। किसके बारे में है ये? About the traditional Goan baker. कई ऐसी परंपराएं चलती आती हैं ना, जिन्हें हम ट्रेडिशंस कहते हैं। जैसे आप कहीं चले जाएं तो कुछ जो भी रस्में होती हैं, रीति रिवाज होते हैं, रिचुअल्स होते हैं, वो सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो बहुत टाइम से जनरेशन आफ्टर जनरेशन चली आ रही हैं। उसी तरीके से गोवा में बहुत ही इंपॉर्टेंट एक चीज़ है जो कि है ब्रेड, और ब्रेड को बनाने वाले यानी बेकर। तो वही गोवन बेकर्स जो ट्रेडिशनल उस समय के थे, उनके बारे में बातचीत की गई है इस कहानी में। और क्योंकि ये कहानी पढ़कर आप उनका एक चित्र जो है आपके आपके मन में फॉर्म कर पाएंगे, इसीलिए इसे कहा गया है एक pen portrait. Narrator's elders often heard reminiscing nostalgically. Nostalgic का मतलब होता है थिंकिंग फॉन्डली ऑफ पास्ट, यानी जो नरेटर हैं जिन्होंने ये कहानी लिखी है, उनके जो एल्डर्स यानी जो इनके बड़े बुजुर्ग रहे हैं, वो कई कबार जो हैं सोचते रहते हैं, you know बहुत ख्याल आते हैं उनके दिमाग में, किसके बारे में, जो पुराने दिन थे, ठीक है। और जब पुराने दिनों के बारे में आप सोचते हो, आपको पुरानी बातें याद आती हैं, तो उसे हम कहते हैं नॉस्टैल्जिक हो जाना। तो जब आप बहुत ज़्यादा you know खुश हो जाते हो, रम जाते हो पुरानी बातों को सोचकर, पास्ट के बारे में सोचकर, उसे नॉस्टैल्जिक होना कहते हैं। तो नरेटर जो हैं, उनके जो बड़े बुजुर्ग हैं, एल्डर्स हैं, वो कई कबार देखे गए हैं कि वो कैसे पुराने दिनों के बारे में सोच विचार करते थे। किस बारे में भाई? Good old Portuguese days, the Portuguese and their famous loaves of a bread. तो वो पुराने दिनों में क्या क्या जाता है जिनके बारे में वो याद करते हैं। एक तो गुड ओल्ड पोर्चुगीज डेज, भाई जब पोर्चुगीज का रूल था उस वक्त की बात हो रही है, जब गोवा पे रूल हुआ करता था इनका, तो उस वक्त के जो अच्छे दिन हैं, पुराने दिन हैं, उनके बारे में याद करते हैं बड़े बुजुर्ग। जो पोर्चुगीज ब्रेड है, यानी कि जो पोर्चुगीज लोग थे वो ब्रेड बहुत ज़्यादा खाते थे, तो वही जो ब्रेड का चलन है वो लेकर आए गोवा में। तो वो ब्रेड, लोफ क्या होता है, इस तरीके का होता है लोफ, एक पूरा ब्रेड जिसको आप कट करते हैं तो आपको छोटे छोटे ब्रेड के पीसेस मिलते हैं, तो फेमस लोव्स ऑफ ब्रेड। तो इस तरीके से पुराने पोर्चुगीज दिन, पोर्चुगीज लोग और उनके द्वारा जो ब्रेड का चलन आया था, वो सारी चीज़ें जो हैं वो याद करते थे कौन, जो नरेटर हैं उनके एल्डर्स। क्लियर? आप फटाफट से पढ़ लेते हैं लोव का मीनिंग, फिर हम देखेंगे पूरा हिंदी डिस्कशन। सो लोव्स मतलब bread that is baked in one piece and can be cut into pieces, यानी एक पूरा बड़ा पीस ब्रेड का जिसे कट कर कर फिर छोटी छोटी ब्रेड्स बनाई जाती है, तो वो जो पूरा बड़ा पीस है उसे लोफ कहते हैं। ठीक है, अब इसका हिंदी ट्रांसलेशन पढ़ते हैं। कहानी पारंपरिक गोवा बेकर के बारे में एक कलम चित्र है। भाई जो हमेशा से ही पारंपरिक ट्रेडिशनल देखा जा रहा है बेकर्स, उनके बारे में क्या है, एक पेन पोर्ट्रेट या कलम चित्र। कथाकार अक्सर अपने बुजुर्गों को उन अच्छे पुराने दिनों के बारे में सोचते हुए पाते थे। तो भाई जो कथाकार हैं यानी जिन्होंने कथा बताई है यानी जो नरेटर हैं, वो अक्सर पाते थे कि उनके जो बड़े बुजुर्ग हैं, एल्डर्स हैं, वो सोचते रहते थे उन अच्छे पुराने दिनों के बारे में। वे अच्छे पुराने पुर्तगाली दिन, पुर्तगाली और उनकी प्रसिद्ध ब्रेड के बारे में सोचते थे। भाई जो पुराने पुर्तगाली दिन थे, जब you know इन लोगों का रूल हुआ करता था, उनके बारे में और उनके द्वारा जो ये ब्रेड बनाई जाती थी उसके बारे में सोचते हुए पाते थे अपने बड़े बुजुर्गों को। क्लियर? तो I hope आपको पेन पोर्ट्रेट क्या है, रेमिनिसिंग क्या है, नॉस्टैल्जिकली क्या है, लोव्स क्या है, ये अच्छे से क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं कहानी में। So eaters of loaves vanished but the makers are still there. अभी लोफ क्या है, ये पूरा ब्रेड है ना। ईटर्स मतलब कौन, तब के टाइम पे भाई पुर्तगाली लोग या पोर्चुगीज पीपल थे, वही खाते थे ब्रेड, वही लेके आए ब्रेड के चलन को। तो उनके बारे में बात की गई है कि भाई जो खाते थे ये लोव्स ऑफ ब्रेड वो भले ही वैनिश हो गए हो। वैनिश का मतलब हो जाता है गायब हो जाना, डिसअपियर हो जाना, ठीक है। तो भले वो गायब हो गए, गायब का मतलब क्या है भाई, गोवा से चले गए ना, एक फ्रीडम मिल गई गोवा को, तो वो वहां से भले ही चले गए हो, but the makers are still there. But bread बनाने वाले आज भी गोवा में देखे जाते हैं, यानी बेकर्स जो हैं वो अभी भी देखे जाते हैं। Still have mixers, the molders and those who bake the loaves. Age old time tested furnaces still exist. यानी अभी भी, आज भी क्या है भाई, मिक्सर्स। अभी बताओ ब्रेड बनाना होता है तो उसके लिए फ्लावर यानी जो आटा है वो तैयार करना पड़ता है। अभी आटा तैयार करोगे तो सबसे पहले जो भी इंग्रेडिएंट्स हैं, चीज़ें हैं, वो पूरी मिक्स करोगे, है ना। तो आटा या उसमें जो भी डलता है ब्रेड बनाने के लिए ताकि सॉफ्ट बने, टेस्ट आए, तो इसीलिए फिर उसको मिक्स करना, तो हो गए मिक्सर्स। सेकेंड क्या है, मोल्डर्स। मोल्ड का मतलब क्या होता है, एक सांचे में ढाल देना, है ना। तो ब्रेड का क्या शेप होगा वो डिसाइड करने वाले, तो मोल्डर्स हो गए। साथ ही साथ those who bake the loaves. अब बन तो गई ब्रेड पर कच्ची है, उसको खाने हैं तो भाई क्या करना पड़ेगा, पकाना पड़ेगा, तो होता है क्या, बेकिंग। तो बेक करने वाले, तो सब भले ही जो खाते थे ब्रेड वो चले गए हों, बट इस फ्लावर को या जो आटा है उसको मिक्स करके उसको सांचे में ढालना, मोल्ड करना, साथ ही साथ उसको बेक करना, पकाना, ये सब करने वाले लोग अभी भी मौजूद हैं। एज ओल्ड यानी बहुत समय पुरानो पुरानी जो चीज़ होती है, क्या टाइम टेस्टेड, समय के साथ जो अभी भी काम कर रही है। फर्नेसेस, फर्नेसेस क्या होते हैं? एक ऐसी चीज़ जिसमें बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होता है, जिसे भट्टी कहते हैं, स्टिल एग्जिस्ट, यानी कि आज भी जो फर्नेसेस, पहले क्या, अभी तो देखो बहुत सारे ऑप्शंस आ गए हैं, बट तब क्या होता था, ऐसे भट्टी हुआ करती थी जिसमें you know इतनी ज़्यादा टेम्परेचर होता था और वहाँ पर फिर ये ब्रेड वगैरह को बेक करते थे। तो अभी भी वो फर्नेसेस जो बहुत पुराने और टाइम टेस्टेड हैं एग्जिस्ट करते हैं। क्लियर? अब फटाफट से हम वैनिश्ड मोल्डर्स फर्नेसेस का मीनिंग देख लेंगे, बट सबसे पहले आप देख लो कि बेकर की बात हो रही है, क्योंकि आगे जाके ना इनके ड्रेस कोड की बात होगी, क्या पहनते थे। तो अभी आप देख लो यहाँ पर कि देखो क्या दिया है, पैंट पहनी हुई है जो बिल्कुल आ, ऐसा नहीं है कि नीज के ऊपर है, है ना, ना ही वो फुल है, तो इसको थ्री फोर्थ पैंट कहते हैं। और उसके ऊपर ही अपना जो भी शर्ट वगैरह पहनते थे। एक बैम्बू स्टिक होती थी इनके हाथ में जिसपे ये अपना बास्केट रखते थे जिसके अंदर ब्रेड होती थी। तो ये इमेज अभी यहीं देख ली हमने, साथ ही साथ ये होता है फर्नेस। डन। अब फटाफट से इन तीनों वर्ड्स के मीनिंग देखेंगे, फिर हम इसका हिंदी डिस्कशन करने वाले हैं। So vanished means disappear suddenly and completely. कोई चीज अगर पूरी तरीके से और एकदम से गायब हो जाए तो उसे हम कहते हैं क्या? वैनिश्ड। तो आपने वैनिश सुना भी होगा, है ना, एक डिटर्जेंट का भी नाम है, तो डेफिनेटली आप वहां से भी इस वर्ड को ध्यान में रख सकते हो। सो, गायब is what is vanished. Second, moulders, a person who moulds dough into a shape. Dough क्या होता है? जो गूंदा हुआ आटा होता है ना, उसको डो कहते हैं, जिससे फिर रोटी बनती है। वैसे ही वो गूंदा हुआ आटा जिसको आप फिर एक ब्रेड के शेप में बनाते होंगे तो वो कहलाते हैं क्या? मोल्डर्स। ठीक है, वैसे ही थर्ड वर्ड क्या है हमारा भाई? थर्ड वर्ड है फर्नेस, जो कि है enclosed structure in which materials can be heated to very high temperatures. एक बहुत ही बंद सा स्ट्रक्चर, एनक्लोज्ड यानी हर जगह से बंद, जिसमें बहुत सारे मटेरियल्स को हीट करते हैं बहुत ज्यादा हाई टेम्परेचर पे, बहुत ज्यादा तापमान पे, जिसे हम भट्टी के नाम से जानते हैं। क्लियर? सो ब्रेड के खाने वाले गायब हो गए हों, लेकिन बनाने वाले अभी भी हैं। किसको बनाने वाले? ब्रेड को। अभी भी है मिक्सर, मोल्डर्स और ब्रेड सेकने वाले। सदियों पुरानी समय की भट्टियां अभी भी मौजूद हैं। सो, भले ही you know mixers वगैरह या मोल्डर्स या ब्रेड सेकने वाले जो हैं वो अभी भी मौजूद हैं, भले क्या हुआ हो, भले ही जो लोग बनाते थे ब्रेड यानी खाने वाले, सॉरी पोर्चुगीज पीपल, वो भले चले गए हों, और समय के साथ जो पुरानी टाइम टेस्टेड फर्नेसेस हैं वो भी आजकल मौजूद हैं। क्लियर? ओके, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। The thud and jingle traditional baker's bamboo heralding his arrival in the morning still be heard in some places. धीरे धीरे पढ़ते हैं। The thud and jingle मतलब अगर ये बैम्बू स्टिक है, अभी मैं इसको नीचे ठोकूं नीचे, ठीक है, तो क्या होगा, एक आवाज आएगी, है ना, एक साउंड आएगा, उसे कहते हैं थड, बहुत स्ट्रॉन्ग साउंड। और जिंगल क्या होता है, लाइक सॉर्ट ऑफ ऐसे खन खन, you know, बिल्कुल घंटी टाइप का जो साउंड होता है उसको जिंगल कहते हैं। तो ये एक साउंड बता रहा है, ठीक है। Thud and jingle, traditional bakers bamboo. अभी मैंने बोला ना, वो इमेज जो हमने देखी उसमें आपको क्लियर हो गया होगा कि कैसे एक बैम्बू स्टिक होती है हाथ में बेकर के, है ना। तो वो स्टिक से जो कि एक ट्रेडिशनल बेकर का बैम्बू हुआ करता था, उसे ऐसे थर्ड जिंगल करते थे जिससे आवाज़ आती। अभी क्या हो गया, अभी तो बिल्कुल you know sound system आ गए हैं, आवाज़ लगा लेते हैं लोग, बट कभी कभी ऐसा होता है ना, बिल्कुल एक घर जो बाइसिकल की घंटी होती है उसको यूज़ करते हैं लोग, जो मंदिर वाली घंटी होती है उसको यूज़ करते हैं। तो इस तरीके से बहुत तरीके होते हैं लोगों के, राइट। तो तब ये बैम्बू यूज करते थे, क्या करने के लिए, हेराल्ड करने के लिए। What is heralding? Announcing. भाई अपनी आप बताना कि मैं आ गया हूं तो ब्रेड ले लो, है ना। सो हेराल्ड करना है नहीं अनाउंस करना। His arrival in the morning, जब सुबह सुबह वो आते होंगे, सुबह सुबह जब सब ब्रेड लेंगे, जैसे दूध लेते हैं, अभी दूध वाले भैया मिल्क मैन आते हैं अगर आपके घर पे, तो डेफिनेटली अगर वो बाइक पे आते हैं तो वो अपना हॉर्न बजाएंगे गाड़ी का, दूध बोल देते हैं वो, या फिर अगर वो बाइसिकल पे आते हैं तो वो बेल रिंग कर देंगे। तो इस तरीके से ये बैम्बू स्टाफ से क्या करते थे, थर्ड एंड जिंगल यानी खटखट आवाज़ करते थे, ताकि सबको पता चल जाए भाई सुबह सुबह की बेकर आ गया। Still be heard in some places, और ये आवाज़ आज भी कुछ कुछ जगहों पर सुनने को मिलती है। Bakers were known as padder in Goa. बहुत ज़रूरी और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है ये कि बेकर्स को उस वक्त गोवा में क्या कहते थे, पैडर कहते थे, ठीक है। अब फटाफट से थर्ड और जिंगल और हेराल्डिक, जिसका मीनिंग ऑलरेडी पढ़ लिया, फिर भी पढ़ लेता है, फिर हिंदी पे जाएंगे। तो थर्ड एंड जिंगल मतलब मेक और cause to make a light metallic ringing sound. Suppose अभी मेरे पास कोई मेटल की चीज़ है और मैं ये जो है ठक ठक करूँ तो एक अलग बेल टाइप का रिंगिंग साउंड भी आएगा और एक बिल्कुल खटखट बिल्कुल आवाज़ भी आएगी, तो उसे कहते हैं कठोर ध्वनि यानी थर्ड एंड जिंगल। साथ ही साथ हेराल्डिंग मतलब अनाउंसिंग यानी किसी चीज़ की घोषणा। तो ये घोषणा करने के लिए कि भाई मैं आ गया हूँ, आप ब्रेड ले सकते हो, इसलिए वो एक बैम्बू स्टाफ यूज करते थे, ठीक है। ऑलराइट, सो गड़गड़ाहट और जिंगल पारंपरिक बेकर का बास सुबह उसके आगमन की घोषणा। यानी देखो अभी ये कंप्लीट चैप्टर रिवीजन है ना, तो इसको ऐसे शॉर्ट कर दिया है। आप पूरा पूरा क्या लिख सकते हैं कि भाई पारंपरिक बेकर का जो बास है उससे वो गड़गड़ाहट और जिंगल का ध्वनि जो है वो निकालता था, जिससे सुबह उनके आगमन की घोषणा हो जाती थी। अभी भी कुछ जगहों पर ये सनैर देती है, यानी कि आपको अभी भी ये सुनाई देती होगी कुछ कुछ जगहों पे। बेकर्स गोवा में पैडर के नाम से जाने जाते हैं, यानी आप पैडर बोल रहे हो इसका मतलब आप गोवन बेकर्स की बात कर रहे हो, क्लियर। तो आपको ये सारी चीजें I hope done है। अभी बात करते हैं आगे स्टोरी में क्या होता है भाई। So during narrator's childhood baker was a friend, companion and guide. देखो अगर कोई पर्सन है जो आपका दोस्त है, कोई पर्सन है जो आपका एक you know companion है, यानी कि जो आपके साथ रहता है, जैसे सहपाठी होते हैं, क्लासमेट्स होते हैं, वैसे ही आपके साथ रहता है, सपोर्ट करता है, जो आपको गाइड करता है कि ऐसा करो ऐसा नहीं करो, तो ये जो लोग होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं जब हम बहुत छोटे होते हैं, है ना।
अभी भी इंपॉर्टेंट होते हैं, बट जब छोटे होते तो कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है इनकी लाइफ में। तो ये जो लाइनें हैं कि फ्रेंड, कंपेनियन, गाइड, ये इसलिए इस्तेमाल की हैं क्योंकि नरेटर ये बताना चाह रहे हैं कि कैसे बेकर जो हैं वो बहुत बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका जो है, इंपॉर्टेंट पोजीशन जो है वो प्ले करते थे, एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते थे तब के बच्चों की लाइफ में, ठीक है। सो ड्यूरिंग नरेटर्स चाइल्डहुड, जब ये नरेटर छोटे थे, बच्चे थे, तब के टाइम पे जो बेकर्स हैं वो उनके फ्रेंड, कंपेनियन, गाइड, इन सबकी भूमिका निभाते थे। इसका मतलब ये नहीं कि वो इनको बताते थे ये करो वो करो, नहीं, मतलब ये बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा थे इनकी जिंदगी का। Baker used to come at least twice a day. कितनी बार आते थे बेकर? कम से कम दिन में दो बार। कब कब? Set out in the morning on his selling round, again return after emptying his huge basket. क्या दिया है? Set out in the morning, सुबह सुबह जब वो अपने घर से निकलते थे, सेलिंग राउंड यानी जब वो ब्रेड बेचने निकले हैं, वो पहला राउंड होगा। दूसरी बार रिटर्न यानी वापस आना, after emptying his huge basket. Empty करना मतलब खाली कर देना, ह्यूज बहुत बड़ा, बास्केट क्या है वो टोकरी जिसमें वो ब्रेड रखता है। तो वो जो बड़ी सी टोकरी है जिसमें ब्रेड रखी है, जब वो बिक जाती थी पूरी ब्रेड, वो खाली हो गया बास्केट, तो वो वापस आएंगे। तो एक टाइम तो जाने का मतलब जब ब्रेड बेच रहे हैं, दूसरी बात वहीं रास्ते से वापस आएंगे जब वो ब्रेड पूरी बिक चुकी होगी। तो ये दो राउंड लगते थे बेकर के। तो इस तरीके से बेकर्स जो हैं वो हर दिन कम से कम दो बार तो वहां पे दिख ही जाते थे, इन बच्चों को भी या हर किसी को। क्लियर? चलिए अब इसका हिंदी डिस्कशन करते हैं। सो, कथाकार के बचपन के दौरान बेकर एक दोस्त, साथी और मार्गदर्शक जो हैं उनका एक रोल प्ले करते थे इनकी लाइफ में। तो एक भूमिका निभाते थे, किस किस की? एक दोस्त की, एक साथी की, एक मार्गदर्शक की। इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है जैसा हमें लगता है, क्योंकि देखो इस पे ना क्वेश्चन बच्चे बहुत करते हैं। अगर अभी मैं आपको बोलूँ कि आपका क्या डाउट है, आप यही बोलोगे बताइए मैम फ्रेंड क्यों बोला, कंपेनियन क्यों बोला, है ना? क्यों? क्योंकि यहाँ पर उनकी जो महत्वपूर्ण भूमिका है जिंदगी में उनके टाइम पे वो बताई गई है। दूसरा पॉइंट, बेकर दिन में कम से कम दो बार आते थे, सुबह अपनी बिक्री के दौर पे निकलते वक्त, फिर अपनी विशाल टोकरी खाली करके लौटते वक्त। ठीक है, तो एक बार जब वो ब्रेड बेचने निकल रहे हैं, दूसरी बार जब ब्रेड पूरी बिक चुकी है तो वापस घर तो उसी रास्ते से जाना ना उनको, तो ये दूसरा राउंड उनका होता था। इस तरीके से दिन में कम से कम दो बार जो है बेकर वहां से निकलते थे। डन? ओके, चलिए। The jingling thud of the bamboo woke them up from sleep and they ran to meet and greet the baker. अब बच्चे जो हैं सुबह सुबह जब आ, उठते हैं तो हमारे लिए क्या होता है, एक अलार्म क्या होता है आजकल कि हम अपने मोबाइल में सेट कर देते हैं, अलार्म क्लॉक में सेट कर देते हैं। तब के टाइम पे कुछ अलग चीज़ें होती, तब थोड़ी अलार्म क्लॉक्स होते थे। तो तब बच्चे कैसे उठते थे? बच्चे उठते थे वो जो बैम्बू स्टिक होती थी ना बेकर के हाथ में, तो वो उससे थर्ड और जिंगल का जब साउंड प्रोड्यूस करते थे, उस आवाज़ से बच्चे उठ जाते थे कि भाई बेकर आ गया, अब हमको ब्रेड खाने को मिलेगी। So the jingling thud of the bamboo woke them up from sleep, तो उनकी नींद से उनको उठा देते थे। And they ran to meet and greet the baker, और फिर बच्चे जो हैं वो बिल्कुल भागते थे अपने घर से ताकि वो बेकर से मिले और उनको ग्रीट करें, सॉर्ट ऑफ नमस्ते बोलें या गुड मॉर्निंग बोलें।
The reason was the children longed for bread. यहाँ पे लॉन्ग का मतलब क्या है? लॉन्ग का मतलब किसी चीज़ के लिए आप बहुत ज़्यादा you know आतुर हो, लाइक you are like कि मुझे ये चीज़ चाहिए, उसे लॉन्गिंग कहते हैं। सो, इसका ये रीज़न नहीं था कि ये बेकर को बहुत ज़्यादा you know बच्चे बड़े संस्कारी हैं तो नमस्ते बोलना उनको बेकर को या अंकल को, नहीं, ऐसा नहीं है। इनके दिमाग में थी इनकी लालच, और वो क्या है भाई, छोटे जब हम बच्चे होते हैं हमारे लिए चॉकलेट्स या जो मीठी चीज़ें होती, स्वीट चीज़ें होती, बड़ी आ, क्या बोलें, प्रिय होती है हमें, है ना। तो ऐसे ही इन बच्चों के लिए एक ब्रेड होती थी जिसे कहते हैं बैंगल ब्रेड। बैंगल क्या होता है? चूड़ी, है ना। तो बिल्कुल बैंगल के शेप में जो ब्रेड होती है, इस तरीके से ये ब्रेड बच्चों को बड़ी पसंद आती थी। तो उस वक्त वो ये स्वीट ब्रेड जो एक स्पेशल तरीके से बनाई जाती है वो खाने के लिए बड़े उत्सुक होते थे और इसीलिए वो भागते थे। किससे? बेकर से मिलने और उनको ग्रीट करने के लिए। क्लियर? चलिए अब फटाफट से पहले जिंगलिंग थर्ड और बैंगल्स का मीनिंग देख लेते हैं। वैसे जिंगलिंग थर्ड ऑलरेडी देख लिया है बट वापस पढ़ लेते हैं। सो मेक और cause to make a light metallic ringing sound, जिसे जिंगलिंग कहते हैं, यानी एक झनकार। और थर्ड होता है एक लाउड डल साउंड, यानी कठोर ध्वनि। तो अभी हमने जब थर्ड और जिंगल एक साथ पढ़ा तो हमने क्या पढ़ा? एक मेटालिक रिंगिंग साउंड, है ना। अभी आपको इन दोनों को अगर अलग अलग पढ़ना है तो क्या पढ़ोगे? जिंगलिंग मतलब होता है एक झनकार, ठीक है, एक छन छन टाइप जो आवाज होती है, मेटालिक रिंगिंग साउंड। और थर्ड होता है बहुत ही तेज डल साउंड। तो जब बैम्बू को खटखट करेंगे तो एक sound metallic type ringing sound भी आता है और एक बहुत ही ज्यादा तेज ध्वनि भी सुनाई देती है, तभी तो पता चलेगा लोगों को कि बेकर आ गया। और इसी को हम कहेंगे कठोर ध्वनि। क्लियर? सो, यहाँ पे और बैंगल्स का भी मीनिंग पढ़ लेते हैं, फिर हम हिंदी डिस्कस करेंगे। So bangle refers to the bread in the shape of a bangle, जिसे कैंकून भी कहा जाता था। सो, चूड़ी के आकार में एक मीठी ब्रेड। क्लियर? सो जो बैंगल्स पहनते हैं हम, उसी तरीके से ब्रेड बनी होती है जैसे अभी इमेज में दिखाया, उसे कहा जाता है बैंगल ब्रेड। तो आपके लिए बड़ा आसान भी हो जाएगा याद रखना, because उसका नाम चेंज नहीं किया, ठीक है। अभी आगे जाके जब हम पढ़ेंगे बोल ब्रेड, बोलीनास, तो थोड़ा याद रखना पड़ेगा ना। ओके। बांस की गड़गड़ाहट बच्चों को नींद से जगा देती थी और वो बेकर से मिलने और अभिवादन करने के लिए दौड़ पड़ते थे। तो जैसे इनको वो साउंड सुनाई देता था खुश हो जाते थे कि भाई बेकर अंकल आ गए, ब्रेड मिलेगी खाने को, तो वो भागते थे सीधे बेकर से मिलने के लिए। वजह थी बच्चों को बैंगल ब्रेड, एक तरह की मीठी ब्रेड के लिए इंतजार रहता था। तो ये जो बच्चे हैं, ये जो ये मीठी ब्रेड है बैंगल ब्रेड, इसके इंतजार में रहते थे, इसीलिए भी इनको खुशी होती थी जैसे ही वो बेकर की आवाज सुनते थे। Done? Okay. Loaves bought by some Pasquin और Bastien of the house. अभी लोव्स ऑफ ब्रेड क्या होता है? जो पूरी फीकी ब्रेड रहेगी, पूरा एक ब्रेड का टुकड़ा, ठीक है। तो वो लोव्स ऑफ ब्रेड कौन खरीदता था? बॉट यानी ब्रिंग का पास्ट टेंस। तो कौन खरीदता था? कोई पास्किन या बैस्टिन। अब ये पास्किन बैस्टिन कौन है?
ये उनकी जो हेल्पिंग हैंड्स होते थे, मेड सर्वेंट्स होती थी, जो भी वहाँ पर हेल्प करते थे you know bread वगैरह खरीदने में, घर का काम करने के लिए, उनमें से किसी का नाम था जो नरेटर के घर पे थे। Of the house. Baker one hand supported the basket on his head, other banged the bamboo on the ground. अब इससे रिलेटेड इमेज ऑलरेडी हम देख चुके हैं। तो होता क्या था कि जो भी लोव ऑफ ब्रेड होती थी, इस तरीके से ब्रेड का पूरा बड़ा टुकड़ा, ये जो भी घर की मेड सर्वेंट्स या हेल्पिंग हैंड्स होती थी, पास्किन या बास्टिन जो भी उनका नाम था, वो ले लेती थी। बच्चे थोड़ी उसमें इंटरेस्टेड थे, बच्चे तो किसमें इंटरेस्टेड थे, बैंगल ब्रेड में, ठीक है। अभी बेकर जो है वो कैसे आपको एक इमेज बनानी है अपने दिमाग में, इसके पहले जो हमने इमेज देखी थी वो ध्यान में रखो कि एक जो हाथ है उनका, उससे वो अपना बास्केट जो है सपोर्ट करते हैं जिसके अंदर ब्रेड है, और एक हाथ से वो क्या करेंगे, बैम्बू से थर्ड का साउंड प्रोड्यूस करेंगे ताकि लोगों को पता चले, और इस हाथ से ब्रेड भी रखी रहे। सो इस तरीके से उनका एक हाथ बास्केट को सपोर्ट करता था जो हेड पे रखी रहती थी, और दूसरे से जो है वो बैम्बू को बैंग करते थे। क्लियर? ओके, चलिए पढ़ते हैं इसको हिंदी में। सो, ब्रेड घर के किसी पास्किन या बास्टिन यानी सेविका सेवक द्वारा खरीदी जाती थी। बेकर एक हाथ से सिर पर टोकरी को सहारा देते थे, दूसरे से बांस को जमीन पर बार बार पटकते थे ताकि लोगों को पता चल जाए कि भाई मैं आ गया हूँ, आप ब्रेड ले लो। क्लियर? I hope सारी बातें ध्यान में रह रही हैं। ऐसा नहीं हम जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं आप सारी स्टोरी भूलते जा रहे हो, नहीं, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है और बहुत ईजी स्टोरी है। ज्यादातर याद रखने के लिए आपको कुर्ग में मेहनत करनी पड़ेगी, बाकी तो ये और टी टी फ्रॉम आसाम बहुत ही बेहतरीन कहानियां हैं। क्लियर? ओके, चलिए। Baker wished good morning to the lady of the house. Kids pushed aside with a mild rebuke and the loaves would be delivered to the servant. अभी होता क्या था, जो बेकर हैं वो भी गुड मॉर्निंग विश करते थे, ठीक है, जो भी लेडी होती थी हाउस की, क्योंकि वही लेने आएंगी ब्रेड, तो उनको जो है गुड मॉर्निंग सुप्रभात विश करते थे। किड्स पुश्ड असाइड, अब बच्चे आएंगे, बच्चों को क्या चाहिए भाई, मीठी ब्रेड चाहिए। जैसे सपोज अगर आप कभी किसी शॉप पे जाते हो जहाँ पे ना बहुत सारी चॉकलेट्स हैं और आपका किराने का सामान भी है, तो जब you know mummy papa जब या फिर आप बड़े भाई बहन हैं, आप ले रहे हो किराने का सामान, अभी बच्चे को दिख जाती है चॉकलेट तो वो उचक उचक के वहां पर आने की कोशिश करता है। तो हम क्या करते हैं, बच्चे को थोड़ा साइड कर ले, भाई ये सामान लेने दो फिर आपको लेके दे रहे हैं। वैसे ही कुछ इमेजिन करो कि भाई आ गए हैं जो बेकर अंकल हैं, अब इनके पास क्या है, एक स्वीट ब्रेड है, ठीक है, बैंगल ब्रेड है, तो ये बैंगल ब्रेड चाहिए बच्चों को, तो बच्चे जो है एकदम से वो भी आ जाते थे, तो इन बच्चों को साइड कर दिया जाता था ताकि वो ब्रेड खरीद सकें। Pushed aside with a mild rebuke, एक तरीके से you know चिल्लाते वक्त थोड़ा सा, मतलब इतना नहीं स्कोल्ड करते थे बट थोड़ा ऐसे रूडली उनको पुश कर दिया जाता था। और फिर जो लोव्स ऑफ ब्रेड है वो जो भी घर की लेडी होती थी, सर्वेंट होती थी, उनके हाथ में दे दिया जाता था। क्लियर? चलिए रिब्यूक का मीनिंग पढ़ते हैं, एक अच्छा वर्ड है आपकी इंग्लिश को इंप्रूव करने के लिए। So rebuke is an expression of disapproval और स्कोल्डिंग। एक इस तरीके से बिहेव करना, हट जाओ, मतलब कि you know आप अप्रूव नहीं कर रहे हो, आप अग्री नहीं कर रहे हो, you are like कि ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, कि मतलब बच्चे जो है पीछे हो जाओ, ठीक है, जिसे आप एक तरीके की डांट या फटकार कह सकते हो। क्लियर? ओके। बेकर घर की महिला को सुप्रभात कहते थे, गुड मॉर्निंग विश करते थे। बच्चों को एक हल्की फटकार के साथ एक तरफ धकेल दिया जाता था और ब्रेड सेवक को दे दी जाती थी। तो जो भी सर्वेंट या सेविका जो भी होती थी उनको ब्रेड दे दी जाती थी और बच्चों को थोड़ा सा फटकार लगाते हुए साइड कर दिया जाता था कि भैया हटो, हमें ब्रेड लेने दो। Clear? Okay. Children would not give up, would climb a bench on the parapet and peep into the basket somehow. But बच्चे हैं भैया, बच्चे थोड़ी गिव अप करते हैं ऐसे, है ना। तो चाहिए तो चाहिए स्वीट ब्रेड। तो बच्चे क्या करते थे, they would not give up, वो हार नहीं मानते थे। वुड क्लाइंब अ बेंच, या तो जो भी बेंच रखी रहती थी उस पर चढ़े आते थे, या फिर पैरापेट एक रेलिंग नहीं बनी होती घर में, या तो उधर पे चढ़ के झांकने लगते थे। एंड वुड पीप, पीप का मतलब होता घूर घूर के झांक कर देखना, इनटू the basket somehow, कैसे भी करके फिर वो जो बास्केट होती थी जिसमें ब्रेड रखी थी थी उसमें झांक झांक के देखते थे कि भैया वो ब्रेड लाए हैं कि नहीं। Loaves for the elders and bangles for the children. और ये जो लोव ऑफ ब्रेड होती थी वो किसके लिए होती थी, बड़े लोगों के लिए, जो बड़े बुजुर्ग होते थे या घर के मम्मी पापा, इन सबके लिए। और जो बैंगल ब्रेड होती थी वो होती थी छोटे छोटे बच्चों के लिए। क्लियर? ओके, चलिए पैरापेट का मीनिंग पढ़ते हैं, फिर इसको हम हिंदी में डिस्कस करेंगे। So parapet is a railing, a low protective wall. एक रेलिंग बना दी जाती है या फिर एक दीवार बना दी जाती है, जो ऊंची दीवार नहीं होती, थोड़ी छोटी, जैसे अगर बच्चे जो हैं उनकी हाइट बहुत छोटी रहती है ऑब्वियसली, तो उतनी थोड़ी सी बड़ी दीवार बना दी जाती है ताकि you know कोई नुकसान नहीं पहुंचे, बच्चे बाहर नहीं गिर जाएं। इस तरीके से घर के बाहर एक रेलिंग जो है उसे पैरापेट कहते हैं। ठीक है, ऑलराइट। सो बच्चे हार नहीं मानते थे, किसी तरह बेंच या रेलिंग पर चढ़कर बच्चे टोकरी में झांकने लगते थे। बड़ों के लिए ब्रेड की रोटियां और बच्चों के लिए बैंगल ब्रेड होती थी। तो बच्चों ब्रेड की रोटियां इन the sense ये जो लोव्स होती है ना, जो ब्रेड का पूरा टुकड़ा, वो होता था बड़ों के लिए, और जो मीठी ब्रेड होती थी बैंगल ब्रेड, वो होती थी किसके लिए, बच्चों के लिए। Done? Okay. Children did not even care to brush their teeth और वॉश their mouths properly. अब बच्चे जो हैं उनको ये नहीं होता था कि भाई अभी हम ब्रश भी नहीं किया है और बिना ब्रश किए हम जो है ब्रेड या चाय वाय पियेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। बच्चे जो है ना तो ब्रश करने तो बहुत दूर की बात है, अपना जो मुंह है वो भी अच्छे से वॉश नहीं करते थे। The tiger never brushed his teeth. और इस पर एक बहुत ही कॉमिक लाइन लिखी गई है कि भाई जो टाइगर होता है वो थोड़ी अपने दांत ब्रश करता है, ठीक है, तो जो टाइगर ब्रश नहीं करता तो हम बच्चे काय को करेंगे। सो, वो उस तरीके से जो है एक्साइटेड होते थे और उनको ब्रश करने का कोई भी ऐसा टेंशन नहीं होता था। Hot tea could wash and clean up everything so nicely after all. और यहाँ पर ये बात कैसे होती है कि वैसे भी गरम गरम चाय जब पियेंगे बिना ब्रश किए तो वैसे ही सब कुछ साफ वाफ हो जाने वाला है गरम चाय पीने से, तो क्या ही फर्क पड़ता है ब्रश करो या नहीं करो। तो बच्चे इतने एक्साइटेड होते थे ब्रेड को खाने के लिए। क्लियर? चलिए अब इसी को हिंदी में पढ़ते हैं। सो, बच्चे अपने दांत ब्रश करना या अपने मुंह को ठीक से धोने की भी परवाह नहीं करते थे। उनको कोई फर्क नहीं पड़ता था कि हम अच्छे से ब्रश कर लें दांतों को या मुंह धो लें, नहीं, क्या फर्क पड़ता है। जैसे बाघ कभी अपने दांत ब्रश नहीं करता है, आखिर गर्म चाय सब कुछ इतनी अच्छी तरह से धो और साफ कर सकती है। तो भैया जब चाय पीने से सब क्लीनिंग हो जाएगी तो ब्रश करने की क्या जरूरत है। Clear? Okay.
अब नेक्स्ट पॉइंट है कि आ, कैसे मैंने बोला ना आपको कि देखो बैंगल ब्रेड याद रखना इजी है because नाम में उसका मीनिंग छुपा हुआ है। बट अगर हम बात करें और कौन सी स्पेशल ब्रेड है या फिर ब्रेड का जो इम्पोर्टेंस है वो कितना ज़्यादा था, कैसे पता चलेगा? जब ये क्लियर हो जाए कि भाई ब्रेड जो है वो किन किन चीज़ों में काम आती थी, राइट। अभी नॉर्मल ब्रेकफास्ट में या लंच में या डिनर में खाने के टाइम पे ब्रेड की बात करें तो सिर्फ वो इम्पोर्टेंस नहीं दर्शाता है, है ना। या बच्चों को स्वीट ब्रेड पसंद है तो क्या उससे इंपॉर्टेंस दर्शा जाएगी? बिल्कुल नहीं। अभी पता चलेगा आपको कि ब्रेड की कितनी इंपॉर्टेंस है, क्योंकि फेस्टिवल्स में या मैरिज जैसे इंपॉर्टेंट जो एक ओकेशन होता है उनमें भी ब्रेड का बहुत इंपॉर्टेंट रोल था। कैसे? Marriage gifts were meaningless without the sweet bread known as the bol. Sweet bread of special make जो कि है in the shape of bangle, वो हो गई बैंगल ब्रेड, क्योंकि वो भी स्वीट ब्रेड है, ठीक है। अभी एक और ब्रेड है जो कि स्वीट ब्रेड होती है, मीठी होती है वो टेस्ट में, और उसे कहते हैं बोल ब्रेड, जो कि इस तरीके की दिखती है and this is very sweet in taste. तो ये कहाँ पर इंपॉर्टेंस रखती है? मैरिजेस में, कि भाई मैरिज गिफ्ट्स जो होते थे ना वो मीनिंगलेस होते थे, मतलब उसका कोई मतलब ही नहीं होता था अगर वहाँ स्वीट ब्रेड बोल ना रखी गई हो तो। Just as a party or a feast loses its charm without bread. Suppose अगर हम बात करें बर्थडे पार्टीज की, तो डेफिनेटली केक के बिना बर्थडे पॉसिबल नहीं है, राइट। तो ये चीज़ है कि भाई केक भी तो ब्रेड से ही बन रहा है ना, एक तरीके की ब्रेड है, करेक्ट। तो वही चीज़ है कि जैसे बर्थडे जैसा ओकेशन जो है वो केक के बिना अधूरा होता है, और वैसे ही कोई पार्टी या कोई भी फीस्ट जो है वो ब्रेड के बिना अपना एक जो ब्यूटी है, चार्म है, वो खो देती है। उसी तरीके से मैरिज जैसे ओकेशन जो होते थे वहां पर स्वीट ब्रेड बोल का बहुत बहुत इंपॉर्टेंस होता था। The lady of the house must prepare sandwiches on the occasion of her daughter's engagement. अब जब हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे ना तो आम, एक क्वेश्चन तो I guess आपके एन सी ई आर टी में शायद दिया हुआ है बुक में, या फिर एक क्वेश्चन बहुत फ्रीक्वेंटली यानी कि बहुत बार पूछा जाता है, फ्रीक्वेंटली यानी अक्सर पूछा जाता है आ, कि एक जगह पे ब्रेड के नाम दे दिए जाते हैं, जैसे बैंगल ब्रेड, बोल, then आगे जाके भी हम पढ़ेंगे बोलीनास, फिर यहाँ हो गया सैंडविचेस, और फिर यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन दे देंगे on the next column, like in the next column, और उसमें फिर आपको मैच करना पड़ता है, ठीक है। तो यही चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। साथ ही साथ जब आंसर्स लिखोगे ना, अभी क्वेश्चंस आएंगे तो क्या आएंगे आपको, ड्रेस कोड के बारे में पूछा जा सकता है, आपको पूछा जा सकता है अबाउट the physique, कैसे दिखते थे बेकर्स, जो सबसे लास्ट में हम पढ़ेंगे। साथ ही साथ ब्रेड की इंपॉर्टेंस जो है वो आप प्रूफ करो। अभी प्रूफ कैसे करोगे, सिर्फ बोल दोगे कि ब्रेड बहुत इंपॉर्टेंट थी इसीलिए? नहीं नहीं, आप प्रूफ करेंगे ना, एग्जाम्पल्स दोगे। तो एग्जाम्पल्स ये रहे आपके सामने कि कैसे जो है डेली लोव्स ऑफ ब्रेड, फिर बैंगल ब्रेड, फिर बोल, फिर सैंडविचेस, आगे जाके बोलीनाज, ये सब इंपॉर्टेंट। वैसे बोलीनाज ब्रेड नहीं है, बात ठीक है, alright. So marriage gifts meaningless थे किसके बिना? बोल नाम की एक स्वीट ब्रेड के बिना।
और लेडी जो भी हो, जिनकी भी जैसे अगर कोई आम, किसी की भी इंगेजमेंट है, ठीक है, किसी की डॉटर की इंगेजमेंट है, तो उनकी जो भी मॉम है या जो भी लेडी ऑफ the house है, उनको अपनी बेटी के इंगेजमेंट के अवसर पर सैंडविचेस बनाना बहुत ज़्यादा कंपल्सरी होता था। कैसे पता कंपल्सरी? देखो मस्ट लिखा है। एक चीज़ पढ़ते हैं हम ग्रामर में जिसे हम कहते हैं मॉडल। अभी ये ना सबसे ज़्यादा कंफ्यूजिंग टॉपिक है। लाइक अगर आप किसी से भी पूछो ना कि कौन सा टॉपिक है जो आपको बिल्कुल पसंद नहीं आता ग्रामर में, कई लोग बोलेंगे मॉडल्स। क्यों? क्योंकि ये ना बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजिंग होता है। जब आप शब्द पढ़ते हैं may, can, might, must, should, shall, है ना, ये सारे शब्द होते हैं मॉडल्स, जो कि आपको सॉर्ट ऑफ पॉसिबिलिटी ये सब बताते हैं। तो मस्ट जो होता है ना, इसका मतलब होता है हंड्रेड परसेंट करना ही चाहिए पड़ेगा वो चीज़। कंपल्सरी, कंपल्सरी के लिए एक और वर्ड क्या होता है? मैंडेटरी। अभी देखो इंग्लिश बहुत इंपॉर्टेंट लैंग्वेज है, लैंग्वेजेस सारी बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, करेक्ट। अभी अगर आप हिंदी लैंग्वेज की भी बात करें, कई ऐसे शब्द होंगे जो हमें कंफ्यूज करते हैं, इतनी खूबसूरती से भरी हुई है लैंग्वेजेस, राइट। तो वैसे ही इंग्लिश लैंग्वेज भी अगर आपका एक बोलना चाहिए गोल है कि आप इंप्रूव करना चाहते हो, तो कभी भी कोई वर्ड पढ़ते हो उसका एक और वर्ड यानी कि जिसे हम पर्यायवाची, जिसे हम सिनोनिम्स कहते हैं, वो जान लेना चाहिए। जैसे अभी आपको मैंने बोला कंपल्सरी, अभी कंपल्सरी किसको नहीं पता, सबको पता है कंपल्सरी का मीनिंग, बहुत ज़रूरी। अभी कंपल्सरी की जगह एक और वर्ड चाहिए हो तो मैंडेटरी। क्या होता है भाई? मैंडेटरी। अभी हम भटक रहे हैं अपने चैप्टर से, बट ठीक है कोई बात नहीं, कुछ सीखने को मिल रहा है तो अच्छी बात है, राइट। तो इस तरीके से मस्ट जो है वो भी बोलता है हंड्रेड परसेंट, मतलब नो की कोई गुंजाइश ही नहीं है, zero point zero one percent भी नॉट वाले साइड पे नहीं जा सकते हो। तो मस्ट मतलब हंड्रेड परसेंट। तो जब भी किसी की डॉटर की इंगेजमेंट है तो जो भी मॉम है, जो मदर है, वो सैंडविचेस बनाएंगी अपनी बेटी के इंगेजमेंट वाले दिन। क्लियर? सो आपको क्या क्या चीज़ें पता चल गई कि भाई ब्रेड का कितना इंपॉर्टेंस है वो पता चल रहा है। कैसे कि भाई अगर कोई भी मैरिज uh, किसी के यहाँ हो रही है तो वो गिफ्ट्स में बोल ब्रेड का होना बहुत ज़रूरी है, मैंडेटरी है। सिमिलरली जो भी फीमेल की जिसकी भी इंगेजमेंट हो रही है उनकी मॉम को कंपल्सरी है ये चीज़ कि वो सैंडविचेस बनाएंगी। ईजी, इतना टाइम दे दिया, I hope भूलोगे नहीं। अभी नेक्स्ट बात करते हैं जो कि है अबाउट बोल एंड फीस्ट का मीनिंग, एंड फिर हम बात करेंगे about Hindi discussion. So bowl is a soft sweet bread and as large as a serving dish. अभी सर्विंग uh, डिश होती है ना जैसे, उतनी ही साइज की अभी आपने देखा बोल ब्रेड होती है जो कि बहुत ही सॉफ्ट स्पंजी होती है और स्वीट इन टेस्ट होती है। सो, नरम मीठी ब्रेड जो एक परोसने वाले व्यंजन जितनी बड़ी होती है। क्लियर? नेक्स्ट है फीस्ट। फीस्ट क्या होता है? A large meal typically a celebratory one, यानी कि दावत। ठीक है, दावत पे बुलाया जाएगा तो दावत के लिए वर्ड आपको पता होना चाहिए फीस्ट। क्लियर? सो कोई भी बहुत बड़ी मील टिपिकली जिसमें सेलिब्रेशन हो रहा हो सॉर्ट ऑफ, उसे कहते हैं हम फीस्ट, जो कि है दावत। क्लियर? अब इसको हिंदी में पढ़ते हैं। सो, शादी में बोल ब्रेड के बिना कोई अर्थ नहीं होता था, ठीक वैसे ही जैसे कोई भी पार्टी या दावत अपना आकर्षण ब्रेड के बिना खो देती है। घर की महिला को बेटी की सगाई के मौके पर सैंडविच जरूर बनाना चाहिए। तो दो चीजें क्लियर हो गई, बोल ब्रेड और सैंडविचेस। डन। ऑलराइट, चलिए अब मूव करते हैं टू the next point.
Cakes and bolinas are a must for Christmas as well as other festivals. अभी केक तो सबको पता है, ठीक है। बोलीनास क्या होती है? एक तरीके की नारियल कोकोनट से बनी हुई कुकीज, बिस्किट्स, ठीक है। तो ऐसी दिखती हैं bolinas. Clear? So I hope आप जानते होंगे इस तरीके की जो कुकीज़ आती हैं, देखी भी होगी, खाई भी होगी। तो ऐसी जो कुकीज़ होती है जो कोकोनट की बनी हुई है स्पेसिफिकली, उनको कहा जाता है बोलीनास। क्लियर? तो याद रहेगा, कोई दिक्कत तो नहीं है। बैंगल ब्रेड क्या है, बोल ब्रेड क्या है और बोलीनास क्या है। इजी? ओके। तो कोई भी क्रिसमस पार्टी है जैसे, या कोई भी फेस्टिवल है, तो इन फेस्टिवल्स में केक का होना और बोलीनास का होना बहुत बहुत ज़रूरी होता था, मस्ट होता था। The baker of those days, a peculiar dress known as kabai, a single piece long frock reaching down to the knees. अभी हम एक चीज पढ़ रहे थे जिसे हमने कहा importance of bread, I M P, ठीक है, इंपॉर्टेंस ऑफ ब्रेड, उसमें ये पॉइंटर्स आ गए। क्लियर? कि बच्चे जो हैं बैंगल ब्रेड रोज सुबह लोव ऑफ ब्रेड घर में देना, then उसके बाद डॉटर की एंगेजमेंट पे सैंडविचेस का बनना, then उसके बाद मैरिज गिफ्ट्स जो हैं बोल ब्रेड के बिना अधूरे हैं, मीनिंगलेस हैं। Then next हो गया कोई भी फेस्टिवल हो, क्रिसमस हो, उसमें केक और बोलीनास का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। तो यहाँ तक आपके पास इंपॉर्टेंस ऑफ ब्रेड जैसे क्वेश्चन पे कितना कुछ है लिखने के लिए, है ना, सीधे सीधे आपके पास पॉइंटर्स हैं। I hope मैंने इतनी बार बता दिया है कि आपके दिमाग में बैठ गया होगा। बार बार बोलने का मेरा एक ही मोटिव है, एक ही उद्देश्य है कि आपके दिमाग में सारी बातें बैठ जाएं। अभी नेक्स्ट बात करेंगे हम कपड़ों के बारे में। किसके कपड़ों के बारे में? जो बेकर होते थे उनके बारे में, कि जब बहुत लाइक पोर्चुगीज रूल हुआ करता था तब के टाइम पे बेकर जो है, यानी पैडर, जो बेकर को पैडर कहा जाता है गोवा में, उनके कपड़े कैसे होते थे। और फिर धीरे धीरे जो है नरेटर के टाइम पे जो बेकर है उनके कपड़ों में क्या चेंजेस आए, फिर वो क्या पहनते थे, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कबाई की। देखो कुर्ग में भी कपड़ों के बारे में बात होने वाला है, कूपिया कुफिया ये सब के बारे में बात होने वाली है। तो जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे कोशिश यही करनी है कि यहाँ इतने अच्छे से पढ़ ले कि इस चैप्टर को फिर एक बार में अगर हम रीड भी करेंगे तो हमको सारी चीज़ें रिवाइज हो जाएंगी, ठीक है। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है कबाई और वहां पर कूपिया कुफिया को लेकर। सो, कबाई क्या है? जब बेकर उन दिनों में, उन दिनों की बात क्या हो रही है, जो गुड ओल्ड पोर्चुगीज डेज थे, उन दिनों में एक पिक्यूलियर क्या होता है, अजीब सा, जैसे कि अगर आप कहीं पे जा रहे हो और आपको बहुत अजीब सी स्मेल आ रही है, ठीक है, सपोज कोई ऑयल की या किसी चीज़ की स्मेल आ रही है, तो हम बोलते हैं ना एक अजीब सी बदबू आ रही है यहाँ पे, तो हम बोलते हैं कुछ तो वियर्ड सी स्मेल है, उसी को कहते हैं कुछ पिक्यूलियर सी स्मेल है, यानी बहुत अजीब, अनयूजुअल, जो आम नहीं है, ठीक है, यानी कि जो बहुत कॉमन नहीं है। तो पिक्यूलियर क्यों बोला है? क्योंकि बहुत अजीब ड्रेस है। और वो अजीब ड्रेस क्यों थी? क्योंकि ये पहनते थे कबाई नाम की एक ड्रेस, जो कि कैसी दिखती थी, एक single piece long frock reaching down to the knees, यानी बस ऊपर से बस एक सिंगल पीस पहनते हैं वो, जो कि फ्रॉक की तरह है, ठीक है, जो एक बड़ी फ्रॉक की तरह है जो घुटनों तक, नीज तक पहुंचती थी। इस ड्रेस को कहते थे कबाई, जो कि उन दिनों के यानी पुराने दिनों में जो पैडर है या बेकर है वो पहना करते थे। अभी इसके पहले कि हम बोलीनाज और इसको हिंदी में देखें, मैं फटाफट से उस इमेज पे ले जाती हूँ आपको जो अभी हमने कुछ मिनटों पहले, यस ये रही, नहीं नहीं ये भी नहीं होगी फ्रॉक, मैं कैसे बताऊँ आपको। चलो ये जो फ्रॉक है ना, इसको ये समझ लो कि ये जो पैंट है, अभी आगे जाके बात करेंगे, अभी नेक्स्ट ड्रेस हो जाती है, ये जो है पीस यहाँ तक होता था, तो ये पूरी लॉन्ग ड्रेस हो जाती थी जिसे कहते थे फ्रॉक। फ्रॉक तो सबको पता होगा, तो वो नीज तक पहुंचने वाला बस एक सिंगल पीस होता था, इसीलिए बहुत अजीब ड्रेस नहीं हो गई। अभी कोई ऐसा पहन के कोई मेल घूमेगा तो आपको अजीब नहीं लगेगा? लगेगा, बल्कि होना नहीं चाहिए ऑब्वियसली, कोई भी ड्रेस जो भी है उनकी मर्जी पहनना, बट वही चीज़ है कि तब के टाइम पे भी मतलब ऐसी ड्रेस उनके लिए बड़ी अजीब मानी जाती थी, तो इसीलिए उनको लगता था कि पिक्यूलियर सी ड्रेस है। नाम क्या है? नाम है कबाई। अब पढ़ लेते हैं फटाफट से हम बोलीनास का मीनिंग और फिर हम देखेंगे Hindi translation. Bolinas is another name for coconut cookies. नारियल की बनी हुई जो कुकीज़ होती हैं, बिस्किट्स होते हैं, उनका दूसरा नाम है बोलीनास, नारियल कुकीज़ का दूसरा नाम। क्लियर? ओके चलिए। केक और बोलीना क्रिसमस के साथ साथ अन्य त्योहारों के लिए ज़रूरी हैं, यानी उस वक्त क्रिसमस और बाकी जो भी फेस्टिवल्स होते हैं, हर फेस्टिवल में बोलीनाज और केक का इंपॉर्टेंस होता था। उन दिनों की बेकर कबाई नाम से जानी जाने वाली अजीबो गरीब, पिक्यूलियर यानी बहुत अजीब है ना, तो अजीबो गरीब पोशाक जो घुटनों तक एक टुकड़ा लंबा फ्रॉक होती थी पहनते थे। एक पूरा टुकड़ा यानी एक सिंगल पीस होता था, बड़ी सी फ्रॉक घुटनों तक पहुंच रही है, वो पहनते थे, जिसे कहा जाता था कबाई। क्लियर? ओके चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं। In narrator's childhood, bakers wearing a shirt and trousers which were shorter than full length ones and longer than half pants. अभी फिर से जाना पड़ेगा उस इमेज पे ताकि आपको क्लियर हो जाए कि किस ड्रेस की बात हो रही है। ओके राइट, देखो ऐसा होता था कि जैसे कुछ भी शर्ट पहनी हुई है, ये जो नीचे का ये हिस्सा है ना, ये जो जीन्स या पैंट बोलना चाहिए, जीन्स तो नहीं पैंट होती थी, ये होती थी घुटने से थोड़ा नीचे, ठीक है, और पूरी फुल ना होकर थ्री फोर्थ, तो ये होती थी इनका पैंट का लेंथ, यानी कि छोटी भी नहीं है और बड़ी भी नहीं है, बिल्कुल मीडियम साइज है। तो ऐसा कुछ ड्रेस पहनते थे कब? जब नरेटर के टाइम पे बेकर्स हुआ करते थे ना, तब की टाइम की बात हो रही है, यानी पुराने दिनों में नरेटर के एल्डर्स के टाइम पे कबाई पहनते थे बेकर्स, और नरेटर जब छोटे थे तब बेकर्स जो हैं वो एक शर्ट और ट्राउज़र पहनते थे, ट्राउज़र ऐसा जो कि फुल लेंथ से छोटा और बिल्कुल आ, क्या बोलते हैं लॉन्गर देन हाफ पैंट्स हुआ करता था, जो हाफ पैंट होती है उससे बड़ी और जो लॉन्गर पैंट्स है उससे छोटी। Clear? At present, anybody wears a half pant which reaches just below the knees invites the comment that he is dressed like a padder. और अभी भी अगर कोई पर्सन ऐसा है जो ट्राउजर्स या पैंट्स नीज के नीचे और फुल लेंथ से छोटी पहनता है, उसको यही बोल दिया जाता है कि अरे ये तो पैडर है या पैडर जैसा है। इनवाइट्स अ कमेंट का मतलब क्या है? सपोज आपने कुछ ऐसा किया जिसकी वजह से लोगों को कुछ बोलना पड़ रहा है। तो आपने खुद इनविटेशन दिया है कि आइए कुछ बोल के जाइए, है ना, तो वो हो गया इनवाइट अ कमेंट। तो भाई ड्रेस पहनी है तो फिर इसीलिए कमेंट आता था लोगों का कि अरे ये तो पैडर जैसा ड्रेस्ड अप है। क्लियर? अभी इसमें कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है, बट ध्यान रखना है कब कब आई और कब ये ट्राउजर्स, ठीक है। ऑलराइट। कथावाचक के बचपन में बेकर्स शर्ट और पतलून पहनते थे जो पूरी लंबाई वाले से छोटे और हाफ पैंट से लंबे होते थे। वर्तमान में कोई भी हाफ पैंट पहनता है जो घुटनों के ठीक नीचे होती है, इस टिप्पणी को आमंत्रित करता है कि उसने पैडर की तरह कपड़े पहने हैं। क्लियर? तो कुछ भी डिफिकल्ट नहीं था कि भाई नरेटर की चाइल्डहुड में क्या पहनते थे और वैसा ही ड्रेस अगर आज के टाइम पे कोई पहनेगा तो उसको यही टिप्पणी मिलती है और वो खुद इस चीज़ को आमंत्रण देता है, इन्विटेशन देता है कि भाई ये तो पैडर की तरह ड्रेस्ड अप है। Clear? Okay, next question, next question, next point. Baker collected his bills at the end of the month. Monthly accounts recorded on some wall in pencil. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। um, जैसे मतलब सी बी एस ई में जो बुक होती है वो यही होती है, है ना। तो वहाँ पर जो कुछ क्वेश्चंस सी बी एस ई release करता है उसमें इमेज वाले क्वेश्चंस बड़े बनते हैं, और अगर वैसे कुछ क्वेश्चंस करने हैं तो मेन चैनल जो है magnet brains का, उस पर वैसे भी मैंने बहुत क्वेश्चंस कराए हुए हैं इमेज बेस्ड। जैसे इमेज बेस्ड कैसे आता है कि एक क्वेश्चन आया था कि बताइए बेकर जो हैं वो कैसे अपने बिल्स को रिकॉर्ड रखते थे, लाइक रिकॉर्ड रखते थे उसका। सपोज अगर अभी हम आ, कोई दूध वाले अंकल या मिल्क मैन आते हैं हमें दूध देने, तो वहाँ पर वो क्या करते हैं, मंथली वो हिसाब रखते हैं। सपोज आपने कभी आपके यहाँ पार्टी है तो आपको जो है आप नॉर्मली डेढ़ litre one and half litres जो है मिल्क लेते हैं, बट उस दिन आपको थ्री लीटर्स चाहिए, तो भाई महीने के एंड में ही वो ले पाएंगे ना बिल, क्योंकि पता नहीं है ना ये आप कितना कंज्यूम करने वाले हो उस मंथ में। तो वो क्या करते हैं, वो अपनी डायरी में मेंटेन्ड रखते हैं। क्लियर? या फिर प्रिंटेड उनके पास रहता है, मोबाइल्स में रखते हैं, जैसा भी उनका तरीका होता है। उस वक्त पे बेकर्स कैसे रिकॉर्ड करते थे इन बिल्स को, कैसे अपना हिसाब किताब रखते थे, वो क्या करते थे, एक दीवार पर, एक वॉल पर पेंसिल की मदद से लिख के चले जाते थे। सपोज कोई शर्मा नामक घर है, ठीक है, शर्मा जी का घर है, और वहां पर इनको पता है कि इन्होंने कितना लिया, इन्होंने थर्टी लीटर्स जो है उस महीने में मिल्क लिया था, खरीदा था, ठीक है। या फिर अगर हम यहाँ बात करें तो ब्रेड की बात करते हैं, तो शर्मा जी का घर है, उन्होंने तीस पैकेट, थर्टी पैकेट्स जो हैं क्या लिया है, ब्रेड्स लिए हैं। तभी पैकेट्स पता नहीं नहीं होते होंगे ऐसे, बट ठीक है मान लेते हैं। अभी थर्टी पैकेट्स हैं तो वो ऐसे ही लिख के जाएंगे ना कि थर्टी पैकेट्स हैं, मैं पर पैकेट फाइव रुपीज़ कंज्यूम करता हूँ, तो मुझे जो है वन फिफ्टी रुपीज़ किससे लेने हैं, इन घर से लेने हैं। तो ये पूरे चीज़ें जो हैं वो एक दीवार पर लिख कर चले आते थे पेंसिल से, और इस तरीके से वो अपना एक रिकॉर्ड मेंटेन रखते थे मंथली अकाउंट। और फिर कब कलेक्ट करते थे, बिल्कुल एंड ऑफ the month. और कॉमन सेंस है ये, क्योंकि मंथ के बिगिनिंग में थोड़ी किसी को पता है कि वो कितनी ब्रेड के पैकेट्स खरीदने वाला है। भाई कभी कोई मेहमान आ गए, एक्स्ट्रा ब्रेड पैकेट चाहिए तो, है ना। तो इसीलिए मंथ के एंड में जो भी बिल बनता था वो कलेक्ट करते थे, और बिल्स का रिकॉर्ड कहाँ रखते थे, एक वॉल पर पेंसिल से लिखते थे। तो इमेज जो है वो ऐसी कुछ दे दी जाती है क्वेश्चंस में कि भाई अपने हाथ का एक फोटो दे दिया उसमें, कि हाथ पे कैलकुलेशंस रखते थे, एक वॉल का फोटो दे दिया कि वॉल पे कैलकुलेशंस होते थे, एक पेपर पे रख दिया, ठीक है। इस तरीके से तीन चार इमेजेस आपको दे दी जाती हैं और आपको चूज करना पड़ता है। तो क्वेश्चंस किस तरीके के आ सकते हैं वो तो मैं बैठी हूँ आपको बताने के लिए, बट जितना हम क्रिएटिवली पढ़ेंगे ना चैप्टर को उतना हमारे लिए आसान होगा इन पॉइंटर्स को याद रखना, ठीक है। तो इस तरीके से एक वॉल पे जो भी अकाउंट्स होते थे वो मेंटेन करके रखते थे पेंसिल की मदद से। कौन? बेकर्स। सो बेकर जो हैं वो जो भी बिल होता था, जो भी आ, किस घर से कितना कलेक्ट करना है पैसा, वो महीने के एंड में कलेक्ट करते थे, अपने मंथली अकाउंट्स रिकॉर्ड करते थे किसी वॉल पे पेंसिल की मदद से, जैसे यहाँ पे देख सकते हो। क्लियर? ओके। बेकर अपना पूरा बिल महीने के अंत में लेता था, वह मासिक खाते को पेंसिल से किसी दीवार पर रिकॉर्ड करता था, ठीक है। तो इजी हो गया, कुछ भी नहीं है इस पर टिपिकल, और कुछ याद रखना भी कॉमन सेंस है भाई, ऑब्वियसली याद हो गया ना, महीने के एंड में खरीदेंगे। अभी कंफ्यूजन कितना भी क्रिएट हो जाए क्वेश्चन में, आप रेडी हो आंसर करने के लिए। डन? ओके, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। Baking was indeed a profitable profession in the old days. अभी बुक में सिर्फ ये दिया है, जो ब्रैकेट में मेंशन्ड है वो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है, ठीक है, ये बुक में नहीं दी हुई है। सो, बेकिंग जो है उस वक्त, यानी कि जब नरेटर के एल्डर्स की बात हो रही है या नरेटर के चाइल्डहुड की बात हो रही है, तब के टाइम पे बेकिंग जो है वो एक प्रॉफिटेबल प्रोफेशन था इन the old days. अभी ओल्ड डेज क्यों मेंशन किया है? डेफिनेटली अभी प्रेजेंट डेज से कंपैरिजन हो रहा होगा, है ना, तो तब प्रॉफिटेबल था, यानी अभी इतना नहीं है। So baking as a job is not as profitable as it used to be. अभी तो और ज़्यादा हो गया है बेकिंग में, बट वो जो डिफरेंट डिफरेंट केक्स बनते हैं भैया, इस हर शेप के केक बन जाते हैं, है ना, उसमें अलग बात हो गई। बट ऐसे जनरली अगर कोई ब्रेड बेकिंग का बिजनेस स्टार्ट करता है तो इतना प्रॉफिटेबल नहीं होता है जितना उस वक्त होता था, ऐसा ये लाइन बोलना चाह रही है। तो baking was indeed a profitable profession in the old days का मतलब कि उस वक्त जो है बेकिंग बहुत ही एक प्रॉफिटेबल, यानी कि जिससे बहुत ज़्यादा फायदा होता था, फायदेमंद एक बिजनेस हुआ करता था, बट अभी इतना नहीं है। Baker and his family never starved. अब कैसे बोल सकते हो कि उस वक्त प्रॉफिटेबल था? क्योंकि बेकर और उनकी फैमिली जो है वो कभी भी स्टार्व्ड यानी भूखे नहीं रहे कि उनके पास खाने के लिए कुछ नहीं है, बिल्कुल भी नहीं। उनके पास भरपूर पैसे आते थे जिससे वो अपना जो भी पेट है वो भर सकते थे, यानी अपने घर की जो नॉर्मल बेसिक नीड्स हैं फुलफिल कर सकते थे। Always looked happy and prosperous. और बेकर्स जो हैं वो हमेशा खुश नजर आते थे, हमेशा ऐसा फलते फूलते नजर आते थे कि हाँ वो अपने जो काम है उसमें बहुत ही ज़्यादा खुश हैं। क्लियर? ओके। अब स्टार्व्ड का मीनिंग पढ़ते हैं, बहुत कॉमन uh, वर्ड है, पता होना चाहिए, बाकी फिर हम ट्रांसलेशन देखेंगे। तो स्टार्व्ड मीन सफर और डाई और कॉज टू सफर और डाई फ्रॉम हंगर, या तो भूख की वजह से, या फिर भूख की वजह से you know कोई बहुत ज़्यादा सफ़र कर रहा है, या फिर भूख की वजह से किसी की डेथ हो जा रही है, तो उसे हम कहते हैं स्टार्वेशन, यानी भूखे रहना। भूखमरी सुना होगा आपने, उसे भी स्टार्व करना कहते हैं। क्लियर? ओके।
बेकिंग वास्तव में पुराने दिनों में एक लाभदायक पेशा था। उस वक्त एक बहुत ही प्रॉफिटेबल लाभदायक बिजनेस हुआ करता था। क्या? बेकिंग का। नौकरी के रूप में पकाना उतना लाभदायक नहीं है जितना पहले हुआ करता था। बेकिंग कह सकते हैं, पकाना मतलब आपको लगेगा फिर नॉर्मल कुकिंग, बेकिंग कर दो इसको, है ना, पकाना को हम बेकिंग भी बोल सकते हैं। तो उस वक्त जितना प्रॉफिटेबल था आज के टाइम पे इतना नहीं है। बेकर और उनका परिवार कभी भूखा नहीं रहता था। बेकर हमेशा खुश और समृद्ध दिखता था और कभी ऐसा नहीं देखा गया कि उनके परिवार को प्रॉब्लम आ रही है या खाने की कमी है या पैसे की कमी है, नहीं, वो हमेशा खुश, बिल्कुल संतुष्ट और you know समृद्ध दिखते थे। अब इसका मतलब तो यही होगा ना कि सामने वाले के पास प्रॉपर, देखो कितना भी बोल लो, आ, मनी बहुत ज़रूरी है अपने घर की बेसिक नीड्स को पूरा करने के लिए, है ना। तो ऑब्वियसली ये बहुत ज़्यादा क्लियर था कि डेफिनेटली इनको प्रॉफिट होता था, तभी इतना अच्छे से वो प्रॉस्पर कर पाते थे। क्लियर? ओके, चलिए नेक्स्ट पॉइंट है bakers plump physique. Even today, any person with a jackfruit-like physical appearance is easily compared to a baker. अभी देखो यहाँ पर सबसे पहले तो कुछ पॉइंटर्स दिए हैं जिससे प्रूफ हो गया कि बेकिंग एक प्रॉफिटेबल प्रोफेशन था उन दिनों में, है ना। अभी कैसे था वो प्रॉफिटेबल? क्योंकि जो भी बेकर होता था उसकी फैमिली कभी भी स्टार्वेशन के थ्रू नहीं गुजरी है, यानी कि कभी ऐसा नहीं हुआ कि उनको भूखे रहना पड़ा हो या प्रॉब्लम्स हुई हो। दूसरी बात, वो हमेशा खुश और समृद्ध यानी हैप्पी और प्रॉस्परस नजर आते थे। और थर्ड थिंग, उनकी जो फिजिक होती थी बेकर की, वो होती थी एक प्लम फिजिक। प्लम का मतलब होता है मोटा ताज़ा, फिजिक मतलब कैसे वो दिख रहे हैं, मतलब कैसे बॉडी है उनकी, तो बहुत ही मोटे ताज़े बिल्कुल दिखते थे वो, यानी कि बढ़िया खुश थे। And even today any person with a jackfruit like appearance, और आज भी अगर किसी पर्सन का जैक फ्रूट, जैक फ्रूट ऐसा दिखता है, ठीक है, कटहल बोलते हैं जिसे, तो अगर किसी का जैक फ्रूट जैसा, कटहल जैसा बॉडी दिखता है, अभी ऑब्वियसली इसको इतना मत डीप में जाना, मैं ऐसे कैसे हो सकता है बॉडी पोस्चर, सिर्फ इतना बोलने का है कि मतलब मस्त मोटे, ठीक है, मोटू से, तो मोटू सा अगर कोई दिखता है बिल्कुल ऐसा जैसे कटहल या जैक फ्रूट जैसा फिजिकल अपीयरेंस, तो डेफिनेटली उनको इजीली कंपेयर किया जाता है एक बेकर से, यानी बेकर्स जो हैं वो जनरली ऐसे ही दिखते थे, मोटे ताजे। क्लियर? सो इस तरीके से फटाफट से हम प्लम फिजिक्स पढ़ लेते हैं, then jackfruit and then Hindi translation. So plump physique यानी प्लेजेंटली फैट बॉडी, यानी मोटी काया, मतलब मस्त खुश मिजाज मोटू सी बॉडी, उसे कहते हैं प्लम फिजिक। और जैक फ्रूट है the very large edible fruit of the jackfruit tree, यानी कटहल, ठीक है। तो जैक फ्रूट ट्री का जो सबसे बड़ा फल होता है, फ्रूट होता है, उसे जैक फ्रूट कहते हैं और उसे हिंदी में हम कटहल के नाम से जानते हैं। सो बेकर मोटा काया का होता था, यानी कि मस्त तंदुरुस्त होते थे, मोटे मोटे होते थे वो। आज भी कटहल जैसी शारीरिक बनावट, यानी कि ऐसी फिजिक जो कि बिल्कुल जैक फ्रूट जैसी मोटी तंदुरुस्त जैसी फिजिक अगर होती है, किसी भी व्यक्ति की तुलना बेकर से आसानी से की जा सकती है। तो डेफिनेटली उस पर्सन का कंपैरिजन किससे होता था? एक बेकर से, यानी कि पैडर से, because Goa में बेकर्स को पैडर ही कहा जाता है। सो, इस तरीके से जो आपका ग्लिम्स है, एक झलक है भारत देश की, जहां हम कहाँ पहुंच गए थे, गोवा पहुंच गए थे।
वहाँ पर ब्रेड का इम्पोर्टेंस कैसे हर जगह you know हर एक फेस्टिवल में, फीस्ट में, दावत में ब्रेड का इम्पोर्टेंस है, वो तो नज़र आया ही। साथ ही साथ बेकर्स जो हैं वो कैसे दिखते थे, हैप्पी थे, एक प्रॉफिटेबल प्रोफेशन था। साथ ही साथ उनकी जो ड्रेस कोड था, ड्रेस कोड नहीं कहना चाहिए, like sort of the way they dress, वो सारी चीज़ें जो हैं बहुत अच्छे से क्लियर हो गई हैं और बहुत प्यारे प्यारे इंग्लिश वर्ड्स आपको सीखने को मिले हैं इस पर्टिकुलर चैप्टर में। और इस तरीके से एक पार्ट जो है इस चैप्टर का ग्लिम्स ऑफ इंडिया का वो एंड होता है। क्लियर? अभी I hope कोई डाउट होगा नहीं वैसे एज सच, because हमने बहुत ज़्यादा टाइम दिया है हर एक वर्ड को समझने के लिए। बट then to अगर कोई डाउट है प्लीज़ डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में बताना, सो that हम जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तब मैं उन डाउट्स को एड्रेस कर लूँगी। क्लियर? ऑलराइट, चलिए। सो इस तरीके से we are done with the discussion of the chapter. But जैसे कि बिल्कुल स्टार्टिंग में या बिगनिंग में I promised कि हम वेबसाइट के बारे में डिस्कस करेंगे, क्यों डिस्कस करना इंपॉर्टेंट है और क्यों वेबसाइट विजिट करनी चाहिए, पहले वो बात कर लेते हैं, फिर वेबसाइट पे कैसे जाकर एक्सप्लोर करना वीडियोस वो भी बता दूंगी। सबसे पहली बात, वेबसाइट पे जाना सबसे इंपॉर्टेंट इसीलिए है क्योंकि आप अपना जो सबसे इंपॉर्टेंट टाइम है वो सेव कर लेते हो। कैसे? क्योंकि वेबसाइट पे जाके ना आपको बहुत ज़्यादा सर्च, स्क्रॉल, ढूंढना ये सब काम नहीं करना पड़ता, क्योंकि ऑलरेडी सारी चीज़ें ना एक प्रॉपर ऑर्डर में आपको मिल जाती है। आपको बस क्लिक करना होता है और वीडियोस आपके सामने आ जाते हैं। कैसे? देखो आपको करना क्या है वेबसाइट पे जाने के लिए, फटाफट से गूगल पे जाओ, टाइप करो magnet brains डॉट कॉम। जैसे ही ओपन करते हो वेबसाइट को, ये पेज डिस्प्ले होता है। अभी जनरली आपको अपना टाइम वेस्ट करना होता तो आप सीधे टाइप करते, फिर कुछ ढूंढते एंड एक्सेट्रा एक्सेट्रा। साथ ही साथ आपको जितना पता है दिमाग में आप उतना ही पढ़ते, बट यहाँ पर आपके दो दो चीज़ें देखो सॉल्व हो जाती हैं। नंबर वन, आपका टाइम तो बचता ही है, साथ ही साथ आप और क्या पढ़ सकते हो magnet brains चैनल से या magnet brains Hindi चैनल से, वो आपको पता चल जाता है। तो करना क्या है, आप जैसे यहाँ देखते हैं एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज, आपको सीधे साधे बस उस एक फोल्डर को चूज कर लेना है जिसके बारे में आप पढ़ना चाहते हो। जैसे अगर आपको इंटरेस्ट है कोई भी C B S E English medium topic पढ़ने का, या फिर इसमें सिर्फ कोर्सेज नहीं है कि सिर्फ आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, हिंदी, इंग्लिश ही पढ़ाया जाता नहीं, बहुत सारी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है जो आपको मिलती है। आपको साइंस एक्सपेरिमेंट्स सीखने को मिलते हैं घर बैठे, और वो भी बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में। उसी तरीके से आपको बहुत सारे मोटिवेशनल वीडियोस मिल जाते हैं, आपकी सेल्फ डेवलपमेंट की सीरीज चलती है इस चैनल पे। सो आपके पास बहुत सारी चीज़ें हैं। इवन अगर कोई बहुत छोटा बच्चा है, किंडरगार्टन से ही बिगनिंग हो जाती है क्लासेस की, तो आप अगर क्लिक करते हो C B S E English medium पे, आपके पास सेपरेट क्लासेस आ जाती हैं। आप क्लिक करते हैं, उससे रिलेटेड आपको बहुत सारे कोर्सेज देखने को मिल जाते हैं और सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो डेफिनेटली अगर टाइम है तो एक्सप्लोर ज़रूर करना। साथ ही साथ एन टी एस सी और ओलंपियाड जैसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की अगर आपको प्रिपरेशन करनी है, अगेन आप बस क्लिक करो, आपके सामने पूरी लिस्ट आ जाती है और आप वीडियोस आसानी से देख सकते हो। आ जाते हैं अगर आप किसी भी स्टेट बोर्ड को बिलोंग करते हो और आप हिंदी में देखना चाहते हो, like you belong to Hindi medium, तो आप लोगों को भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, because magnet brains आप लोगों के लिए भी डेफिनेटली तत्पर है। और इस तरीके से आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके पास लिस्ट ऑफ सब्जेक्ट्स आ जाएंगे। अब सपोज एक एग्जाम्पल ले लेते हैं कि आपने यही डिसाइड किया है कि मुझे एक स्टेट बोर्ड का कोई भी टॉपिक पढ़ना है। आप क्लिक करो, जैसे ही क्लिक करते हो ना आपके सामने क्लासेस आ जाती हैं, देख सकते हो class nine, tenth, twelfth, N C E R T exemplar six to twelfth, ठीक है। आप बस क्या करो ना, क्लिक कर दो जो भी आप पढ़ना चाहते हो। सपोज आपको पढ़ना है क्लास टेंथ का इंग्लिश, फॉर एन एग्जाम्पल, क्या करोगे, क्लिक करो क्लास टेंथ पे, देखो जितने भी सब्जेक्ट्स कवर किए जाते हैं क्लास टेंथ के उन सबकी लिस्ट आ जाती है। अब क्लिक कर दो ऑन इंग्लिश का वो बुक जिसको आप पढ़ना चाहते हैं। Suppose you want to study first flight, click कर दो। जैसे ही क्लिक करोगे आपके सामने उससे रिलेटेड जो भी चैप्टर्स हैं उनकी लिस्ट आ जाएगी। क्लिक ऑन the chapter जिसकी भी आप वीडियो देखना चाहते हो, है ना। सपोज आपको वो पाठ्यक्रम परिचय देखना है, एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। आपने क्लिक किया, आपके सामने देखिए वीडियो प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा उसका। सिमिलरली आपने अगर अमांडा पे क्लिक किया जो कि from the diary of Anne Frank में से है, आपको वहां का भी वीडियो जो है उसका एक्सप्लेनेशन वो मिल जाता है, that too in Hindi and English both. तो इस तरीके से आपकी जो प्रॉब्लम है, देखो बताने में I took two minutes, but इसको ऑब्वियसली क्लिक करके फ्यू सेकंड्स में आप वीडियो तक पहुंच जाते हैं, तो आपका टाइम बच जाता है। डन। तो वेबसाइट जरूर विजिट करनी है। Now we are done with the discussion of the website और इस तरीके से आप डेफिनेटली सारे कोर्सेज को एक्सप्लोर कर सकते हैं। बट if you feel कि डेफिनेटली आपको वीडियोस जो हैं वो बहुत ज़्यादा हेल्प कर रहे हैं, तो आप अपना लव और सपोर्ट कैसे शो कर सकते हो, by subscribing to the channel. तो फटाफट से जाके magnet brains hindi पे सब्सक्राइब करना है और उसके लिए भी कोई मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, लिंक दी हुई है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, क्लिक करो सब्सक्राइब बटन पे और आपको नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। क्लियर? All right. सो इस तरीके से आ चुके हैं हम आज के वीडियो के डिस्कशन के अंत में। I hope आपको कोई भी डाउट नहीं है और सारे क्वेश्चंस जो हैं आपके माइंड में क्लियर हैं। फिर भी कोई डाउट है तो क्या करना है, कमेंट सेक्शन में जाके मेंशन करना है। सो, इस तरीके से आज के वीडियो में अंत में तो हम आ चुके हैं, बट डेफिनेटली अगले वीडियो के साथ मिलने वाले हैं अगले टॉपिक को कवर करने के लिए। सो, इस तरीके से सबका और अपना ध्यान रखिए। Thank you so much for watching. Bye.